हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel N K pharmacy knowledge पर, जहां पाते हैं दवाइयों से संबंधित अच्छी और संपूर्ण जानकारी। दोस्तों, आज की इस MedicineReview के वीडियो में हम जानेंगे Gudcef 100 dry syrup के बारे में। Gudcef 100 dry syrup Mankind life style division का एक अच्छा प्रोडक्ट है। और दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं जो कि केवल बच्चों के यूज़ के लिए होता है, पेडियाट्रिक यूज़ ओनली। जी हाँ गाइस, ये सिर्फ सिर्फ बच्चों के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है। इसके अलावा दोस्तों हम जान लेते हैं इसकी कुछ प्राइस के बारे में। तो आप यहाँ देख सकते हैं इसको आप एक सौ अट्ठाईस रुपये में ईजिली आपके एरिया में किसी भी फार्मेसी स्टोर से खरीद सकते हैं। और ये थर्टी एम एल की पैकिंग में आपको मिलता है। और दोस्तों इसमें ईच फाइव एम एल कंटेंट्स के लिए आप यहाँ देख सकते हैं सेफपोडॉक्सिम हंड्रेड एम जी की मात्रा में ऐड किया गया है। और इसका यूज़ आप डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद ही करें तो ज़्यादा अच्छा होगा। दोस्तों Gudcef hundred M G dry syrup एक पाउडर बेस का सिरप है जिसके साथ स्टेराइल वाटर भी अलग से दिया होता है। वो दोस्तों चलिए वीडियो में आपको दिखा देते हैं इसके साथ अलग से जो स्टेराइल वाटर दिया होता है। दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं इस तरह से इसमें ड्राई पाउडर होता है और ये स्टेराइल वाटर होता है जिसको ऐड करने के बाद ये सिरप की फॉर्म में बन जाता है, लिक्विड फॉर्म में आ जाता है। Gudcef 100 syrup cephalosporin group से रिलेटेड एंटीबायोटिक मेडिसिन है। इसका यूज़ टॉन्सिलाइटिक, साइनोसाइटिस, कान का इन्फेक्शन, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस और यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन के उपचार में किया जाता है। इसके साथ ही अगर किसी बच्चे को स्किन इन्फेक्शन हो गया है, सूजन, उसको स्किन पर सूजन आ गई हो, लंग्स इन्फेक्शन हो गया हो, आई इन्फेक्शन है, हड्डियों का इन्फेक्शन है, blood infection, heart infection, throat infection, gastro intestinal tract से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम्स है और आपके बच्चे को अगर टाइफाइड फीवर है, तब ऐसी सभी कंडीशन में ये दवा आपके बच्चे के लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन रहती है। इसके अलावा भी यदि बच्चे को अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है या फिर किसी तरह का कोई फोड़ा फुंसी उसे हो गया है, कोई घाव हो गया हो, तब भी ये दवा उस घाव वाली जगह को इन्फेक्शन से बचाकर जल्दी ठीक होने में मदद करती है। या फिर आपके बच्चे को बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम्स है, तब इन सभी प्रॉब्लम्स को ये सिरप बहुत ही अच्छी तरह से ट्रीट करता है। और दोस्तों ये एक एंटीबायोटिक सिरप है, इसलिए इसके और भी मल्टीपल यूजेस हो सकते हैं और हो सकता है डॉक्टर इसे अपने एक्सपीरियंस के बेस पर किसी अन्य प्रॉब्लम्स में भी यूज़ करा सकते हैं। दोस्तों ये सिरप बैक्टीरिया कवरिंग, जिसे आप सेल वॉल बोल सकते हो, उसको बनने से रोकता है, जो कि बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए काफ़ी ज़रूरी होता है। ऐसा करने से इन्फेक्शन बच्चे की बॉडी में फैलता नहीं है और बैक्टीरिया भी मर जाता है। दोस्तों बात करते हैं इस सिरप को लेकर कुछ प्रिकॉशंस की, क्या-क्या इस सिरप को लेकर प्रिकॉशंस हैं। तो अगर आपके बच्चे को इस कंटेंट से एलर्जी है बच्चे को जन्म से कोई विकार है, हार्ट डिजीज़ है, ब्लड डिसऑर्डर है, लीवर या किडनी डिजीज़ है और अगर कोई अदर इसका यूज़ कर रहा है तो पहले डॉक्टर से सलाह कर लें, इसके बाद ही इसका इस्तेमाल बच्चे को कराएं। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसकी डोज़ की। डॉक्टर जो बच्चों को डोज़ एडवाइस करते हैं वो क्या डोज़ रहती है? तो दोस्तों इसे बच्चों में जो डॉक्टर डोज एडवाइस करते हैं वो 2.5 ml से लगा करके 5 ml तक सुबह शाम दी जाती है। और कई बार डॉक्टर्स इस डोज को बच्चे की बॉडी तथा वेट के हिसाब से कम बढ़ भी कर सकते हैं। तो इस तरह से डॉक्टर इसे 2.5 ml से लेकर के 5 ml सुबह शाम लेने की सलाह देते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट की। अगर किसी बच्चे में इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। बच्चे को दस्त लग सकते हैं, जी घबराना, पेट में दर्द होना और स्किन रैशेज़ की प्रॉब्लम हो सकती हैं। वैसे तो दोस्तों ये साइड इफ़ेक्ट कुछ ही टाइम तक रहते हैं और ये कुछ समय बाद ही अपने आप ठीक हो जाते हैं। और ये या इनके अलावा कोई अन्य साइड इफ़ेक्ट आपको दिखाई दे तो आप अपने बच्चे को इस सिरप का इस्तेमाल रोक करके अपने डॉक्टर से मिलें। डॉक्टर से मिलने के बाद प्रॉपर ट्रीटमेंट दिलाएं। उम्मीद है दोस्तों आज का ये Gudcef dry syrup का वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके बच्चे के लिए हेल्पफुल रहा होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक ज़रूर से कर दें। साथ ही चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। मिलते हैं आपसे हमारी अगली वीडियो में इसी तरह की नई मेडिसिन की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, धन्यवाद।